जय माता रानी प्यारे भक्तों, शारदीय नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। तो इस वीडियो में हम जानेंगे नवरात्रि में उपयोग में आने वाली माता रानी की पूजा के लिए विशेष सामग्री। तो जैसा कि आपको पता है, जो नवरात्रि है वो तीन अक्टूबर से आरंभ हो रही है। तो आगे बढ़ने से पहले माता रानी के प्रिय भक्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो ज़रूर से ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। माता रानी की कृपा आप और आपके परिवार पर सदैव ही बनी रहे। तो नवरात्रि तीन अक्टूबर बुधवार से शुरू हो रहे हैं। माता रानी की विशेष कृपा पाने के लिए इन नौ दिनों का विशेष महत्व होता है। तो जैसा कि आपको पता है, इन नौ दिनों में जो माता रानी है वो अलग अलग स्वरूपों में इनकी पूजा अर्चना की जाती है। और मान्यता है कि इस दिन जो व्यक्ति नौ दिनों तक सच्ची श्रद्धा और विधि विधान से माता रानी का पूजन करता है, उनकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण होती हैं और सभी कष्ट और रोग दूर हो जाते हैं। लेकिन पूजा में आपको सबसे विशेष ख्याल रखना होता है माता रानी की पूजा के लिए पूजन सामग्री का। तो नवरात्रि आरंभ होने से पहले ही आपको सारी सामग्री इकट्ठी कर लेनी है ताकि आप आराम से माता रानी की पूजा कर सके। तो जानिए माता रानी की पूजा के लिए कौन-कौन सी सामग्री आपको चाहिए। तो देखिए, नवरात्रि में माता रानी की पूजा करने के लिए आपके पास ये सभी सामग्री होनी चाहिए। तो देखिए, शारदीय नवरात्रि पूजन सामग्री लिस्ट। तो सबसे पहले धूप आपके पास होनी चाहिए, फूल आपके पास होने चाहिए किसी भी तरह के, पांच तरह के आपको फल लेने हैं। इसके अलावा लौंग आपके पास होने चाहिए, इलायची होनी चाहिए। इसके अलावा आपके पास दुर्वा यानी कि घास होनी चाहिए, कपूर आपके पास होना चाहिए आपकी पूजा थाली में, अक्षत यानी कि चावल आपके पास होने चाहिए, सुपारी अर्पित करने के लिए माता रानी की आपके पास होनी चाहिए। इसके अलावा नारियल आपको रखना है, माता रानी के लाल वस्त्र आपके पास होने चाहिए, कलावा यानी कि जो मोली का धागा होता है वो आपके पास होना चाहिए। इसके अलावा नारियल आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा माता रानी की लाल चुनरी आपके पास होनी चाहिए, माता रानी की तस्वीर या अष्ट धातु की मूर्ति आपके पास होनी चाहिए। तो तस्वीर भी अगर है आपके पास नहीं तो माता रानी की एक तस्वीर भी आपको खरीदनी होगी। घी और दीपक आपके पास होना चाहिए। श्रृंगार का जो सामान है माता रानी का जो भी श्रृंगार के लिए आता है वो आपके पास होना चाहिए। पान का पत्ता आपके पास होना चाहिए, जायफल आपके पास होना चाहिए और जो होने चाहिए ताकि जो आप उगा सके उसके लिए मिट्टी का एक बर्तन भी आपके पास होना चाहिए जो को उगाने के लिए। इसके अलावा आपके पास हवन कुंड होना चाहिए जिसमें आप माता रानी की जोत ले सके, हवन कर सके। इसके अलावा लाल रंग का आसन माता रानी को बैठाने के लिए होना चाहिए। इसके अलावा पंच पल्लव आपके पास होने चाहिए और पंचमेवा आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा देखिए माता रानी के श्रृंगार की सामग्री। अब जो माता रानी है उनके श्रृंगार के लिए क्या-क्या सामग्री रहेगी, तो नवरात्रि में माता रानी को श्रृंगार का सामान जरूर अर्पित करना चाहिए। ऐसा करने से घर में सुख समृद्धि बनी रहती है, साथ ही महिलाओं को अखंड सौभाग्य की प्राप्ति होती है। वेदों में इसका वर्णन किया गया है कि सोलह श्रृंगार माता रानी को अर्पित करने से व्यक्ति का भाग्योदय होता है। नीचे पड़े माता रानी की जो हवन श्रृंगार सामग्री है उनके बारे में।
तो देखिए माता रानी की जो श्रृंगार सामग्री है इसमें आपको क्या क्या रखना है। तो लाल चुनरी आपको लेनी है, लाल रंग के वस्त्र आपको माता रानी के लिए लेने हैं, सिंदूर उसमें होना चाहिए, लाल बिंदी होनी चाहिए, मेहंदी होनी चाहिए, काजल। इसके अलावा आपको चूड़ियाँ खरीदनी है माता रानी के लिए, मांग टीका खरीदना है, झुमकी आपको खरीदनी है, गले के लिए हार। तो ये सभी सामग्री माता रानी के श्रृंगार के लिए आपके पास होनी चाहिए। ये देखिए गजरा आपके पास होना चाहिए, बिछुआ, बाजूबंद आपको खरीदना है, कमरबंद खरीदना है, नथ खरीदनी है, इत्र खरीदना है। तो ये सभी सामग्री माता रानी की विशेष कृपा पाने के लिए आपके पास ये सभी सामग्री होनी चाहिए। अब कई लोगों के प्रश्न होते हैं कि जो कैसे बोए जाते हैं और क्यों बोए जाते हैं। तो देखिए यहाँ पर इसका विधान है जो बोने का भी एक तो नवरात्रि के पहले दिन घट स्थापना करने के साथ ही जो भी बोए जाते हैं, एक कुंडा होता है उसके अंदर मिट्टी में जो को रोपा जाता है, जो बोना बहुत ही शुभ माना जाता है। इसके लिए आपको सबसे पहले मिट्टी का एक बर्तन लेना है और उसमें साफ मिट्टी डालनी है। इसके बाद थोड़े जौ के बीज इसमें डाल दें और ऊपर से हल्का पानी भी छिड़क दें। फिर इसे मिट्टी के एक अन्य बर्तन से ढक दें। जो बोने में आरोग्य की प्राप्ति होती है, जो बोने से मान्यता है कि इससे आरोग्य की प्राप्ति होती है। इसे आपको कलश के नीचे पांच तरह के अनाज के साथ स्थापित करना चाहिए। कलश के नीचे जो ये कुंडा होता है जो का, उसको पांच तरह के अनाज इधर रखकर उस, उसके ऊपर इसको स्थापित करना है। तो इसीलिए ही जो बोए जाते हैं, क्योंकि जो बोने से आरोग्य की प्राप्ति होती है और सुख समृद्धि घर में आती है। तो मैं कामना करती हूँ कि जो माता रानी का आगमन है नवरात्रि में बहुत ही सुख समृद्धि पूर्वक आपके घर में रहे। माता रानी आपके लिए बहुत ही खुशियाँ लेकर आए। शारदीय नवरात्रि की हार्दिक शुभकामनाएं। जय माता रानी। भक्तों, अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और वीडियो अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।